जो प्रिथ्वी है उसके अंदर जीवन देने वाली भी शक्तियां विद्यमान है जीवन लेने वाली भी और तीन परसेंट शक्तियां जीवित होती है 97 परसेंट जीवित वह डारमेट फ़ाम में होती है वो सुप तवस्था में होती है और इसका उधारन जो है जिस आंके पेड के नीचे मेरे गुरू ने तब किया था वो बारों महिने आं देता है बारों महिने आं देता है और उसकी मिठास ऐसी है कि आम वैसा खाए नहीं हो गया उसका नाम ही नहीं रख सकते जहां हमारी गौशाला है वो रेत थी राजस्थान की रेत थी रेत के टिबे थे सांप सांप ही होते थी वो मशूर है राजस्थान में बीगा भूत बिस्वा सांप तो साइद डबल होगा वहाँ तो वहाँ मैंने साधना करी पानी की एक बूंद नहीं थी आज आप राजस्थान की गौशाला में चले जाओ हर कुने में हर्याली निकल रही है और ग्यारा ट्यूब बैल है जहां भी बोलते हैं यहां पानी की जरुते में ट्यूब बैल कर लो को कैसे मैंने निकलेगा तुम करो तो सहीं गंगा जी बहेंगी मीठा पानी निकलता है वहां मैंने साधन करी थी वहां मैंने तब किया था अरावली की पहाडियों में लोग आने से डरते थे और कच्चा मिठी की दिवार जो है इंट भी नहीं थी मिठी को करते करते उपर एक कमरा बनाया अमबाजी की स्थापना करी वहीं साधना करी मैंने और वही अब गवशाला हो गई जो लखनव आश्रम था आज आप महां भी चले जाओ सफेद रंग की मिठी थी और सरकंडा जो उकता था वो भी जल जाता था और जैसी भी जब डाला तो मिठी कम और साप जादा लोगों ने का बाबाजी यहां क्या होगा एक भी तो पोधानी होने वाला और साप ही साप है मैंने बुला यह सब चले जाएंगे इनसे रिक्वेस्ट करनी होगी ना को एक्जिस्टिंस मारा मारी नहीं हम लोग क्या करते हैं हम डिस्ट्रॉइ करना शुरू करते हैं को एक्जिस्टिंस प्रार्थना करी बैठके और बंदारा चालू गया मौने का ये जो भोजन खा रहे हैं इसकी त्रप्ति का फल आपको मिले ये जो खा रहे हैं न भोजन खाते हैं तो त्रप्ति मिलती है न मौना ये जो त्रप्ति है इसका फल आपको मिले ये आपका स्थान था अब थोड़ा मैं अच्छा कारे करूँगा ये स्थान मेरे को दे दो आप थोड़ा इदर उदर शिफ्ट हो जाओ सब चले गए और समने का गरंटेड ये सफेद मिटी है खारा पानी निकलेगा मैंने का अभी देखो न जब बच्चा को कोई चीज चाहिए होती इस साथिटो अपने पिता से कहता है कि नहीं बोलो में इस और पिता दे देता है लेकिन वह भाव होगा कि यह मेरा पिता है तो ही तो और मैंने का यँ गंता जल निकलेगी एकदम बहुत मेठा पानी निकला तो बहुत सारे साइंटिस्ट जो छोक्रोचे ना हमारे उसमें पड़े लिखे उन्होंने उसको उबाला, उबाल के देखा कि कोई नीचे सॉल्ट आया, एक भी सॉल्ट में आया और मैंने का लगाओ पेड़ बला लगेंगे, बला लगाओ ना बला फिर केमिकल पोटास डालते है बला कुछ नहीं डालना में ले पास है सप्लाई मैं डालूँगा कहां से मैं बलो उपर से डालूँगा में ले पास बहुत से आप देखो के निम्बू का साइज ऐसा है मोसंबी जितना हमरूद बाहर से काला अंदर से लाल और इतना आम हर फल जो है वहां होता है और जग्या कितनी है से डाई एकड़ और एकड़म हर चीज वहां उकती है और रंग जो है वो भी सफेद रंगाईव हो गया यह मैं इसलिए बताना चाहता हूँ कि जो शिव योगी है मैं बुलता हूँ कि बंजर जमीन ले लेना मैं जो तुमको बता रहा हूँ इसको उपजाव कर लोगे तुम वो विदी वो साइंस तोड़ी सी साइंस बताता हूँ तोड़ी सी साइंस बताता हूँ जो मिट्टी लो ना मिट्टी दिखती है कुछ दिखता है मिट्टी के अंदर नहीं दिखता ना कि माइक्रोस्कोप लेना अब दिखेगा की नहीं दिखेगा बहूसे जीव चलते दिखाए लेगे फिसादू बाबा को नहीं माइक्रोस्कोप हिट छे तो धर्ती भी देख लेता है धर्ती के अंदर भी देख लेता है लेकिन यह तब दिखना शुरू होता है जब प्रभावनी पड़ता जो भी कुछ है सब मिटीच है मस्ती में आगे बढ़ो देखता है और जो मैं एग्रिकल्चरल साइंटिस से बात कर रहा हूं देखो भाई म मैं पहले बताओ मैंने अग्रिकल्चर साइंस पड़ी नहीं जो डॉक्टर से बात करते हूं मैंने कभी मेडिकल साइंस पड़ी नहीं लेकिन हमारा जो चौथा शरीर है ज्यान वाइकोष जब उसमें प्रवेश करते हैं तो सारे शास्त्रों का ज्यान उसके अंदर है सारी साइंस का ज्यान उसके अंदर है और अभी जब लगा कि यह जो है खेती का ज्यान होना चाहिए तो बैठ गया तो जो पहला चीज है जो जीवानों तीन परसेंट जीवन देने वाले जीवानों है और तीन परसेंट जीवन को लेने वाले जीवानों है जो देने वाले हैं वो positive energy के है उसमें जोती निकलती प्रकाश निकलता है जो लेने वाले हैं उसमें से अंधकार निकलता है समझा गई बात? Yes or No? अगर जीवन देने वाले जीवानों धर्ती में जादा होंगे तो धर्ती उपजाओ होगी की बंजड होगी बोलो और जीवन लेने वाले जीवानों अगर धर्ती में जादा होंगे तो धर्ती उपजाओ होगी की बंजड होगी बोलो अब आप रसाइन डालते हो जब आप केमिकल डालते हो धर्ती मा के उपर तो वो जो जीवन देने वाले जीवानों वो मरते हैं तो जब वो मरते हैं लाइफ से वो डेथ जो है डिकेइंग वो कम होता है जब ये बढ़ा और जब ये कम हुआ तो जीवन लेने वाले जीवानों वो बढ़ते हैं जीवन कैसे लेंगे रोग के द्वारा उसके बाद आप जो सप्रे करते हो विशले विश होता है कि नहीं एंडोसलफान और वो सब विश होता है न विश को जब सप्रे करते हो तो जो वायू मंडल में जो जीव हैं जो सुक्ष में जीव हैं जो खेती को बढ़ावा देते हैं जो खेती को बढ़ाते हैं वो मार दिये जब वो मर गए positive energy खतम हो गई तो negative energy बढ़ेगी की नहीं बढ़ेगी बोलो तो वो distracting environment जो है वो हो गया अब खेती के अंदर पहले कभी 20 साल पहले सुना था कि बिमारी लगती थी बोलो बताओ मेरे को दिल पे हाथ रखे कभी बिमारी लगती थी खेती में आज क्यों आए दिन बिमारी लगती है क्योंकि destructive microorganisms जो है वो हमने उनको बढ़ा दिया है अब इसको reverse करने का procedure क्या है जो ब्रह्मान से वो जो दिव्य शक्ती है उसको जो है मैं इन में डालना शुरू करूँ तो वो जो destructive जिवान है वो वापिस सुप तवस्ता बे चले जाए और जीवन देने वाले जो जीव है वो जीवित होना वो शुरू हो जाए जो वो बढ़ेंगे तो बिमारी खतम होगी अब एक किसी के किसान के खेत में इल्ली इल्ली लगी सब में लग गया उसको शुव योग की दिख्षा प्राप्त थी उसने देनी शुरू कर दी बोला साथ दिन के अंदर उसके खेत में से पूरा इल्ली खतम होगी वो इड़ खतम होगया कहता है पड़ोस की डॉल उसका जो खेत उसमें सारी फली खाई गई खतम होगी वो मेरे अंदर बंपर क्रॉप होई तो ये किसी ने सुना वो पड़े लिखे अच्छे दिल वाली अम्मा थी पड़े लिखे बोली बाबाजी आप तो अहिंसा सिखाते हो आप ने इस चक्कर में लाखो इहड मार दिये मैंने बोला श्यवयोग सिरफ जीवन देता है मारता नहीं है डिस्टक्षन नहीं करता जीवन देता है और ये जो डिस्टक्षन वाले जीवानों है there is a term called transmuting the negative energy in positive energy तो वो जो है लुपत हो गए उस positive energy वो गर्ब में बापिस चले गए आप वहां जाके देख लो खेत में एक भी इल्ली एक भी कीड़ा नीचे मरवा नहीं दिखाई देगा जबकि सप्रे करोगे तो हजारों कीड़े मरवे दिखाई देंगे यहां तो श्यवयोग ये जीवन देने वाली बात है आप जो है जो planets हैं जितने भी ग्रहा हैं अगर आप उसको ध्यान हम लोग ध्यान की अवस्ता में जो ये मंत्र बने ये कैसे बने ये महरशियों ने जब ध्यान की अवस्ता में उस ग्रह के माल लीजे सूर्या है जैसे ही सूर्यों के पास आप connect करते हो सूर्य देव और वो ध्वनी अगर सुनते हो तो ओम की ध्वनी है मैं कोई धर्म नहीं सिखाने आया ना मैं किसी धर्म की बात कर रहा हूं मैं तो प्राचीन भारतिय संस्कृति की बात कर रहा हूं जो सत्रिश्यों ने जिसको जाना जो अवधूत परंपरा में गुरू ने अपने शिश्य को दिया और वो ज्ञान और वो जो चेतना की उच्च वस्था में उस ध्वनी को सुना और जो पौदे हैं जो प्लांस हैं जिनको पूरी तरह से जीवित किया गया आप देख लेना टेस्ट कर लेना हर प्लांट के अंदर से एक धनी निकलती है जैसे शिव योग में मैं कहता हूँ ना स्थूल शरीर उसके बाद योग शरीर फिर नाद शरीर फिर सिद शरीर फिर जोतिरमे शरीर यह मेरे प्रोफेसर यहीं बैठे हैं परवत की चोटी के उपर यह जो ज्यान इन्हीं से मिलता है मुझे और इसको किसी भी युनिवेस्टी नासा के अंदर ले जाना वो बोलेंगे यह हमारा रिसर्च पॉइंट है जो योग शरीर है मैंने कहा कि जो आपका शरीर है उसके अंदर पचास टृलियन सेल्स है चोटे चोटे उसी तरीके से जो आपके बीज है जो खेती के बीज है उसमें वो जीन्ज है जनिटिक ज़्यदा डिटेल में नहीं जाऊंगा मैं उसके लेकिन जो पौदा जो उकता है उसको अगर क्योंकि वो जो sound frequency है वो इतनी हाई है कि कानों से सुनाई नहीं देती जो योगी होता है वो पांच। इंद्रियों के बाद वोँ अंधर की इंद्रियां जब ज्यागरत करता है। तो उसको सुक्श्म जीवों के ध्वनी भी सुनाई देती है जब वो सुनना चाहें। तो अगर आप किसी प्लांट को सुक्ष्म रूप से आप ध्यान लगाना फोकस करना वो भी एक ध्वनी एमिट करता है और अगर एक नैचुरल और्गेनिक प्लांट है वो भी एक ध्वनी एमिट करता है और जो कीमिकल रसाइन से पैदा किया गया वो भी एक धुनियनित करता है और अब आप ब्रमांड में जब उपर जाते हैं सूर्य एक धुनिय किरता है नोके नोग रह अलग अलग धुनिय इतुत करते हैं जिसको मंत्र कहा गया है मंत्र शब्द जो है और वहां से जो है प्रकृति से जो है वो जीवन देने वाली शक्ती वो शिवयों की जीवन दाइनी शक्ती जो है वो हम सब को मिलती है यह पोदों को भी मिलती है व्रक्ष को भी मिलती है गाय को भी मिलती है मनुश्य उसको रोक रहा है जैनिटिक टेंपरिंग करके केमिकल रसाइन डालके वो डिस्टक्टिव एनरजी क्योंकि पूरे ब्रह्मांड में जीवन देने वाली एनरजी भी व्यापत हैं और पूरे ब्रह्मांड में सुनामी लाने वाली, डिस्ट्रॉई करने वाली, भुकंप लाने वाली, वो एनर्जी भी व्यापत हैं. सिर्फ मनुष्य ही एक ऐसा जीव है, जो शास्त्रों में कहा है, जो देवताओं को भी पुष्ट करता है, और असुरों को भी पुष्ट करता है. इसका क्या माईने है? कि जो आपकी इंटेंशन है, जो आपकी भावना है, वो उस एनर्जी का, वो उसको खिषती है. अब आप सोच लो कि आपने कौन सी एनर्जी को खिचना है? पॉजिटिव की नेगिटिव को. तो वो जो मंत्र है, जो कि पूरे ब्रह्मांड में, जो जीवन देने वाले मंत्र हैं, यदि उनको उन पोदों के साथ जोड़ देते हैं, उन प्लांट्स के साथ जोड़ देते हैं, तो उनकी जो उपज है, उनकी जो शक्ती है, उनका जो स्वास्त है, वो कहीं गुना बढ़ जाता है क्योंकि वो एक एक फटलाइजर तो आप ग्रॉस रूप से स्थूलू रूप से दे रहे हो शिवयोग जो है वो कॉस्मिक फटलाइजर है और उसी तरीके से वही ध्वनी जो जीवन देने वाली ध्वनी है यही एदि पशूँ के उपपर आप डालते हैं गाएं के उपपर डालते हैं तो उनकी दूद देने की शम्ता जो है वो बढ़ जाती है तो इस प्रकार से यह एक विज्ञान और जदी आप करोगे तो आपकी खेती बढ़ेगी अब आप ने क्या करना है कि एक खेत आप वैसा रख लेना टेस्ट के लिए जिसमें विलकुल खाद नहीं डालना केमिकल खाद नहीं डालना और बाकी खेतों में आप जैसे कर रहे हो वैसे करना है वो शक्ति जब आप धर्ती में डालते हो तो उसमें जीवन देने वाले जीवानों जीवित होना शुरू हो जाते हैं उसके पस्चाथ आप धर्ती को जोद देते हो इसके दो फाइदे और है एक तो जीव जीवन देने वाले पैदा होते हैं दूसरे जो खर्पतवार के जो बीज हैं जो सबसे बड़ी मुसीबत है खर्पतवार वो सुप्त वस्ता में धर्ती में पड़े हुए हैं यदि आप एक सबा महिना जुताई से पहले शक्ती आप डालना शुरू कर देते हैं तो वो जो खर्पतवार के जो बीज हैं सोय हुए वस्ता में हैं जैसे ही शुवियोग की शक्ती डालते हो वो जीवित हो जाएगा जीवित होने वो फुताव हो जाएगा वो हरे हो जाएगे अब आपने जोद दिया उसको तो वो खतम हो गए के नए हो गए बोलो तो एक इस से बचाव हो गया दूसरा वो धरती की उपज शक्ती और वक्ता बढ़ गई वैसे तो आप केमिकल खाब पहले से ही अगर आप कम डालो वो भी आप ट्राई करके देख सकते हो लेकिन ये जो रसाइन है इसका मुझे ग्यान नहीं धरती का तो मुझे पूरा ग्यान है ये रसाइन कितनी डिस्ट्रॉइ कर चुके है दरती को ये मुझे नहीं बता इसलिए मैंने कहा कि आप एक खीत जो है उसमें बिलकुल कुछ नहीं डालना पहले दिन से ही सिरफ शिवियोग की खाद डालना शिवियोग की शक्ती डालना खाली यही डालना और जुताई करने के एक महिना पहले से डालने लेना अब जो बीज आप लेके आए आप से प्रार्थना है अभी एक ऐसा बीज भी आ गया है कि वो बीज को जब फसल उकती है तो वो दुबारा बोने पे कोई फसल नहीं उकती ऐसा बीज है कि नहीं है उसको मत यूस करना है नहीं तो हम गुलाम हो जाएंगे फिर हमारी गर्दन पकड़ लेगा बीज देगा ही नहीं हम फसल उगाने सकते तो हम तो गए ना काम से इसलिए वोही बीज लगाना जो की दुबारा हो सकता है समझा गए कि नहीं आ गए किसान वही बीज लगाए जो दुबारा उग सकता है अब पंद्रा दिन पहले बीज लेके आना बीज पंद्रा दिन पहले लेके आना ये जबलपुर यूनिवेस्टी की प्रमान है आप दस मिनट रोज बीज मिनट अपनी धर्ती पर और दस मिनट बीज पर शिवयोग की शक्ति डालना है और ये मैंने गारंटिट का है चैलेंजिंग का है कि मॉलिकुलर स्टक्चर मॉलिकुलर स्टक्चर कोई बदल नहीं सकता हम बदल सकते मॉलिकुलर स्टक्चर मॉलिकुलर स्टक्चर बदल जाएगा जी बीज का उसके अंदर जो जैनिटिक टेंपरिंग हो रखी है वो नर्मल सी क्योंकि हमें वापिस उन बीजों को वापिस उस अवस्ता में लेके आना है जो हमारे पास जो बीज थे उपज भी बढ़ानी है तो वो जो है उसके अंदर वो शक्ति बढ़ जाएगी अब जुताई करके उसको बो देना अब यह जो शिवयोग की साधना है इसको लोग बोलते हैं शिवयोग फटलाइजर यह शिवयोग फटलाइजर शिवयोग खाद है यह 365 दिन आपने धर्ती पे डालनी है यह 365 दिन की साधना है कितने दिन की साधना है बोलो बेज बोधिया शक्ति डालनी शुरू करती है अगर कभी-कभी देर सबेर बारिष हो जाती है तो एकदम फ़सल सुखेगी नहीं ये शक्ति उसको जीवित रखेगी क्योंकि आप जल जीवन देता है और ये जो शक्ति है ये परमात्मा की शक्ति है ये जीवन देने वाली शक्ति है ये प्राण शक्ति है वो जीवित रखेगी जो दूसरे जैनेटिकली टेमपर जो बीज है उसकी जो प्राण उरजा है वो खतम हो जाती है तो कीड़ा लगता है बिमारी लगती है उसकी औरा उसकी अनरजी कम हो जाती है लेकिन जो बीज आपने शक्ती डालिये उसको कीड़ा नहीं लगेगा आप ट्राइ करके देख लेना आप ट्राइ करके देख लेना आप को सप्रे की जरोती नहीं पड़ेगी आपने तो 20 मिनिट रोज सप्रे करना है अब किसी किसान ने कहा कि रोज रोज बैठना तो बड़ी मुश्किल की बात है तो वहीं दूसरे सज्जन थे उन्होंने कहा भाई ये खाद खरीदने की लाइन में खड़े होना कितने घंटे खड़े होते हो कभी नहीं मिलता तो अगले दिन खड़े हो उसके बाद खेद में सप्रे कितना चल चल के करते हो फिर उसके बाद दूसरा सप्रे कब कब करते हो और वो जो समान खरीद के लाते हो उसको कमाने के लिए कितना दिन मेहनत करते हो वो सब calculate कर लेना 20 मिनट से अधिक निकलेगा प्रती दिन और यहां भाग भाग के नहीं यहां राजा की तरह बैठके जोगी की तरह बैठके जोगी की तरह बैठ जाओ मैं तुम सब को दूसरा तनाव मुक्त हो जाओगे टेंशन एक खेड़ुकता उसका इंटर्वियू लिया वो है क्या हमारे पास वो रिकॉर्ड जो वो खुब खाता पीता था सारा कुछ पीता था और वो भी वो वो नशा करता था शराप कर नशा करता था काता बाबा जी जब से मैंने ये शुरू किया मेरा नशा छुट गया मैंने पीना छोड़ दिया मैंने नशा करना छोड़ दिया तो वो छुट गया तो बीवी से लड़ना छुट गया और उसकी बीवी बाजू में जोर जोर से रोती जा रही थी खुशी के आंसू थे तो का फिर तुमारी फसल बढ़ी बढ़ गई बोला फसल तो बढ़ी पर उससे ज्यादा मज़ा बहुत आ रहा है अब जीने का मज़ा आ गया है अब जो है बीस मिनट आपने शक्ती देनी है फसल जब बढ़ जाएगी काठने पर आओगे आपको आश्चरे होगा क्योंकि जब आप केमिकल खाद बिलकुल बंद कर दोगे और बगेर खाद के जब जो किसानों ने बगेर खाद के अब गेहूं उगाना शुरू किया है वो फोटो आई उनकी बाली गेहूं की बाली इतनी इतनी लंबी वो ऐसे लगता है जैसे किसी और ग्रह से वो बाली आई हो एक किसी ने फोटो भेजी उसका घिया वो कंदे जितना लंबा है और एक दम पतला कच्छा तो ये इस तरिके से जो है और जो सोया बीन एक किसान बोला कि मैं जब गया तो सोयबिन का ये मोटा मोटा दाना तो अरती ने मेरे को बुला के बुला भई इधर आतू ये मेरे को सप्लाई करना मैं तेरे को अच्छा पैसा दूँगा ये बीज के रूप में मैं इसको बेचूँगा So he was producing seeds तो इस तरीके से जो है जब फसल कट जावे क्योंकि आपने धर्ती की उपज को बढ़ाना है धर्ती की उपज को बढ़ाना है और जब फसल कट जावे उसके बाद भी जो है आपने उसमें शक्ति डालते रहना तो जो भी उसके अंदर खर्पतवार है जो weeds हैं वो बीज अगर अंदर गिर गए हैं वो अंकुरित होंगे तो थोड़े समय के बाद आप देखोगे कि कोई भी weeds रहेगा